हेलो दोस्तों, cube solver Ashish YouTube channel में आपका स्वागत है। आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि Rubik's cube की जो ये लास्ट लेयर होती है उसे हम कैसे सॉल्व करते हैं। तो अब हमें जो हमारा जो ऊपर लास्ट लेयर में जो सेंटर कलर है, जैसे यहाँ पे येलो कलर है, तो हमें येलो कलर का क्रॉस बनाना है। और क्रॉस बनाने के लिए हमें इन चारों स्टेप को फॉलो करना पड़ेगा। जैसे कि मैं मेरा अभी सेंटर कलर सिर्फ सेंटर कलर पे क्यूब है, जैसे यहाँ पे येलो कलर, तो देखिए जो यहाँ पे येलो कलर है पहला पॉइंट, तब हमको एल्गोरिथम लगानी है F R U R inverse U inverse F inverse. तो हम जब इस एल्गोरिथम को लगाएंगे तो हमारा सेकंड स्टेप फॉलो करेगा। और सेकंड स्टेप को फॉलो करने के लिए हम ये एल्गोरिथम लगाते हैं F R U R inverse U inverse और फिर एफ इनवर्स। तो जैसे हमने ये एल्गोरिथम लगाई तो देखिए हमारा सेकंड स्टेप फॉलो कर गया। जैसे यहाँ पे सेकंड स्टेप पे जो दिया है तो जैसे ये फॉलो कर गया, अब हमको थर्ड स्टेप पे लाना है तो फिर हमको यही एल्गोरिथम लगा देनी है F R U R inverse U inverse और एफ इनवर्स। तो देखिए दोस्तों, जैसे कि यहाँ पे अब सेकंड स्टेप पे आ चुका है। तो बस अब हमको क्रॉस बनाने के लिए फोर्थ स्टेप पे जाना है और फोर्थ स्टेप पे जाने के लिए हमें फिर से यही एल्गोरिथम लगा देनी है F R U R inverse U inverse F inverse. देखिए हम लगाते हैं एफ आर यू, फिर हमको आर इनवर्स यू इनवर्स और एफ इनवर्स। तो देखिए दोस्तों, क्यूब की जो लास्ट लेयर है उसमें हमारा येलो कलर का क्रॉस बन चुका है। तो दोस्तों जैसे कि यहाँ पे येलो कलर का क्रॉस बन चुका है, तो अब हमको अगले स्टेप पे जाना है। और जैसे कि मैंने इस पे लिखाया है कि जैसे कि जो आमने और सामने कलर मैच होने चाहिए, आगे और पीछे कलर। तो देखिए इसी अगर आप इसको घुमा घुमा के देखेंगे तो आपके कोई दो कलर आमने सामने के मतलब आगे और पीछे के मैच कर जाएंगे। तो देखिए जैसे कि मेरे यहाँ लाल कलर और ऑरेंज कलर मैच कर चुका है। तो हमको ये एल्गोरिथम लगा देनी है। और एल्गोरिथम लगाने से पहले हमें किस स्टेप पे होना चाहिए, बिल्कुल ऐसे रखा होना चाहिए कि एक आगे बिल्कुल आपके सामने हो और एक आपके पीछे कलर हो जो आपका मैच कर रहा है। तो जैसे कि ये मैच कर रहा है, अब मैं ये एल्गोरिथम लगा देता हूँ।
आर को ऊपर और हमारा यू है, यू को आगे की ओर, फिर जो आर है, आर को नीचे की ओर और यू को फिर से आगे की ओर, जो आर है, आर को ऊपर और फिर जो यू है, यू को हमें दो बार आगे की ओर रोटेट करना है। फिर जो ये हमारा आर है, आर को हमारा वापस को नीचे ला देना है। तो देखिए दोस्तों, अब हमारे कोई दो कलर मैच कर रहे होंगे कॉर्नर के, जैसे कि एक ये और एक ये, देखिए हमारा मैच कर रहा है। तो जैसे कि ये दो कलर मैच कर रहे हैं कॉर्नर के, तो देखिए हमारा क्यूब अब इस पोजीशन पे आ चुका है। तो हमें देखिए जैसे एक कलर हमारा पीछे करना है जो हमारा मैच कर रहा है, और एक कलर हमारा अपने बगल में रखना है, जैसे ये लाल और ये हमारा हरा, देखिए बिल्कुल ऐसे ही रखा है जैसे इसमें दिखाया गया है। तब हमको इसके लिए फिर से हमको यही एल्गोरिथम लगा देनी है। तो देखिए जैसे हमारा फिर ये जो एल्गोरिथम है, आर को ऊपर, यू को आगे की ओर, आर को नीचे, यू को आगे की ओर, आर को ऊपर, यू को दो बार आगे की ओर, और जो आर है, आर को फिर नीचे कर दिया। तो देखिए दोस्तों, अब हमारे क्यूब के चारों कलर मैच कर रहे हैं। तो जैसे कि अब ये कलर हमारे मैच कर रहे हैं, तो अब हमको देखना है कि कोई एक कलर जो कि कॉर्नर का जो ठीक तरीके से लगा हो, मतलब तीनों कलर आगे पीछे और ऊपर से मैच करें। जैसे कि यहाँ पे हरा, नारंगी और पीला है, तो देखिए यहाँ पे नारंगी नीला है, यहाँ पे इसमें कहीं भी नीला नहीं दिख रहा। और यहाँ देखिए तो यहाँ पे नारंगी, पीला और नीला है, तो देखिए जैसे कि यहाँ पे लाल है, लाल नहीं मतलब वो ऑरेंज और नीला और येलो कलर है। तो हमको ये एल्गोरिथम लगा देनी है, एल को ऊपर, यू को आगे की ओर, आर को ऊपर की ओर, यू को पीछे की ओर, एल को नीचे की ओर, यू को आगे की ओर, आर को नीचे की ओर। तो हम ये एल्गोरिथम अब लगा देते हैं, एल को ऊपर और जो हमारा यू है, यू को आगे की ओर, आर को ऊपर की ओर, यू को पीछे की ओर, और एल है, एल को हमारा फिर से नीचे की ओर, यू को आगे की ओर और आर को नीचे की ओर। तो देखिए दोस्तों, अब जैसे हमने ये लगाया क्या कहते हैं एल्गोरिथम, तो सबसे पहले तो हमें अपने चारों कलर को बिल्कुल बराबर में रख लेना, मतलब पहले सारे कलर को मैच कर देना है। जैसे यहाँ पे चारों तरफ यहाँ जैसे सारे कलर मैच कर चुके हैं, तब हमको देखना है कि ये चारों कोने सही जगह से लगे हुए कि नहीं, मतलब कि तीनों कलर मैच होने चाहिए। जैसे यहाँ पे हरा, पीला और नारंगी, तो देखिए यहाँ पे दिख रहा है, और हमारा यहाँ पे लाल, पीला और हरा है, तो देखिए हमारा यहाँ पे मैच नहीं कर रहा है कलर। तो हमको देखना है कि जो कोना सही जगह से लगा हुआ है, जैसे ये है, हमको एक बार फिर से यही एल्गोरिथम लगा देनी है।
एल को ऊपर, यू को आगे की ओर, आर को ऊपर की ओर, यू को पीछे की ओर, एल को नीचे की ओर, यू को आगे की ओर और आर को नीचे की ओर। अब हमको पहले फिर से अपने चारों कलर को मैच कर लेना है। तो देखिए जैसे हमने ये मैच कर लिया है, अब हमको देखना है कि हमारे जो कॉर्नर है सारे सही से लगे हैं कि नहीं। जैसे यहाँ पे लाल, हरा और पीला, अभी ऊपर देखना है यहाँ पे पीला है, यहाँ पे लाल है, यहाँ पे हरा है, ये सही लगा है। अब इसको देखना है यहाँ पे नारंगी, पीला और हरा। देखिए ये हरा है, ये नारंगी है और ये पीला कलर है। हमको यहाँ पे देखना है नारंगी, लाल, लाल नहीं नीला और पीला कलर। तो देखिए ये हमारा लगा हुआ है। और ये अभी यहाँ पे लाल, पीला और नीला। देखिए अब हमारे चारों कॉर्नर बिल्कुल सही तरीके से लग चुके हैं। तो अब हमारा जो क्यूब है वो बिल्कुल लास्ट पोजीशन में आ चुका है। तो जैसे जो लास्ट में एल्गोरिथम है R U R inverse U inverse, तो अब हमको जो क्यूब का कोई भी एक कॉर्नर है उसको ऐसे क्यूब को उल्टा कर लेना है और हमको यह एल्गोरिथम तभी लगेगी जब चारों कॉर्नर बिल्कुल सही से फिट हों। तब हमको क्यूब को उल्टा कर लेना है और ये एल्गोरिथम लगानी है। जब तक लगानी है जब तक कोई भी कॉर्नर सही से ना फिट हो जाए। R U R inverse U inverse. तो देखिए आर को ऊपर, फिर यू को आगे की ओर, आर को नीचे की ओर, यू को पीछे की ओर। हमें ये तब तक लगाना है जब तक कोई भी कॉर्नर ठीक ना हो जाए, बिल्कुल बैठ जाए। देखिए दोस्तों जैसे कि ये मैच हो चुका है, बैठ गया है। तो अब हमको फिर से कॉर्नर को अपने सामने ले आना है और फिर से एल्गोरिथम लगानी है। तो देखिए दोस्तों जैसे ये कॉर्नर अब मैच हो गया, हमको फिर से अब क्यूब को अपने सामने रख लेना है, फिर से एल्गोरिथम लगानी है। देखिए दोस्तों जैसे अब ये भी कॉर्नर अपना बिल्कुल सेट हो चुका है, तो हमको फिर से अपने सामने रख लेना है। फिर हमको अब यही एल्गोरिथम लगानी है। देखिए दोस्तों अब आपका क्यूब बिल्कुल सॉल्व हो चुका है। अगर आपको ये वीडियो पसंद हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।